स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम एक करंट इशू करने वाले हैं जहां पर आप जानेंगे कि Rani Gaidinliu कौन थी और इनके बारे में चर्चा हो रही है क्योंकि इनके नाम के ऊपर एक म्यूजियम बनाया जा रहा है जिसकी आधारशिला अभी रखी गई है। तो करंट इशू है, इन इस करंट इशू के साथ आपको इनके बारे में जानने को मिल जाएगा। ओके, अब कौन है ये Rani Gaidinliu, इनको रानी की उपाधि किसने दी? देखिए काफी बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि रानी की उपाधि इनको किसने दी, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक फ्रीडम फाइटर है, ट्राइबल यानी जनजातीय में जो ये, अ, क्या थी, तेरह साल की उम्र में ही अंग्रेजों के सामने लड़ाई में आ गई थी स्वतंत्रता की मांग के लिए। मणिपुर में, अ, इनका म्यूजियम बनाया जा रहा है, इनके नाम पर ही म्यूजियम बनाया जा रहा है, जहां पर बहुत सारी चीजें बताई गई हैं कि ये कौन थी, इनका जन्म कब हुआ, इनके बहुत सारी चीजें वहां पर रिलेटेड बताई गई हैं। ओके, अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि तेरह साल की उम्र में ही इनको, इन्होंने आदिवासियों का एक नेतृत्व किया था, अ, एक स्वतंत्रता की मांग को लेकर अंग्रेजों के खिलाफ, और इनको रानी की उपाधि दे दी गई थी, अ, पंडित नेहरू जी के द्वारा इनको रानी की उपाधि दी गई थी। जब ये जेल में भेज दी गई थी, इवन ये सोलह साल की जब हुई तो जब क्या कर रहे थे कि एक मूवमेंट चला रही थी, आगे चल के मैं बताएंगे, ये राम ये मूवमेंट है हेरेका मूवमेंट। तो ये मूवमेंट जब चला रही थी, सोलह साल की उम्र में ही इनको गिरफ्तार करके आजीवन कारावास कर दिया गया था। आजीवन का मतलब कि पूरे जीवन काल में ये जो है वो जेल में ही रहेंगी। वो ये नाइनटीन थर्टी टू के अंदर इनको जेल में भेजा गया था। तो तब वहां पर इनको रानी की उपाधि दी गई थी। एक तो ये बात हो गई यहां पर। अब इसी बीच क्या है कि, अ, मणिपुर के इम्फाल में, मणिपुर के ये क्यों कर रहे हैं, ये देखिए इनके बारे में हम जान क्यों रहे हैं कि एक अमृत महोत्सव, जो आजादी का अमृत महोत्सव जो चलाया गया था, जिसके तहत जो हमारे अनसंग वॉरियर हैं उनके बारे में हमें बताया जा रहा है, उनके बारे में कुछ ना कुछ कार्य किए जा रहे हैं। जैसे हाल फिलहाल में बिरसा मुंडा भगवान की, अ, जयंती के साथ साथ ही जनजातीय गौरव दिवस चलता जा रहा है, ऐसे ही हमारे अनसंग वॉरियर हैं इनके बारे में कुछ ना कुछ किया जा रहा है। तो इन्हीं के नाम पर जो अमित शाह जो हमारे गृह मंत्री हैं, तो इन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से, अ, जो Rani Gaidinliu म्यूजियम है उसका एक आधारशिला रखी है वीडियो कॉन्फ्रेंस करके। अमृत महोत्सव के तहत यहाँ पर कुछ ना कुछ कार्य किए जा रहे हैं और इस म्यूजियम की जो कॉस्ट है वो तकरीबन पंद्रह करोड़ रुपए बताई जा रही है। इतना इस म्यूजियम के ऊपर बनने में खर्च आएगा। तो एक जनजातीय एक लीडर रही हैं ये, मात्र तेरह साल की उम्र में। अब थोड़ा बहुत इनके बारे में जान लेते हैं कौन है। नाइनटीन फिफ्टीन के अंदर यानी उन्नीस सौ पंद्रह में इनका जन्म हुआ था और ये नागा स्पिरिच-, नागा स्पिरिचुअल लीडर भी रही हैं। तेरह साल की उम्र में इन्होंने क्या किया था, एक हेरेका रिलीजियस, हेरेका रिलीजियस मूवमेंट में इन्होंने लीड किया था, यानी हेड रही थी, जिसके चलते इनको गिरफ्तार कर लिया गया था 1932 में। 1932 में जब इनको गिरफ्तार कर लिया गया था तो यहाँ पर ये रहा, यहाँ पे देख सकते हैं मात्र 16 साल की उम्र थी जब इनको गिरफ्तार किया गया था। और इनको वहां पर उन्नीस सौ नाइनटीन थर्टी सेवन में जवाहरलाल नेहरू इनसे मिलने आए। कहां पर? ये एक शिलोंग की जेल में बंद थी। और जब इनसे मिलने आए तो वहां पर इन्होंने, अ, पंडित नेहरू जी ने इनको नाम को, मतलब इन्हें रानी की उपाधि दी गई और वहां तब से ये रानी के नाम से ही ज-, बहुत फेमस हुई। और इवन इनको डॉटर्स ऑफ, डॉटर ऑफ हिल्स भी कहा जाता है। और वहां पर नेहरू जी ने कहा था कि हम आपको बाहर निकालने के लिए हर कोशिश करेंगे, और ये केस भी लड़े थे अंग्रेजों के खिलाफ कि इनको बाहर निकाला जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, उनको मतलब इनको बाहर निकाला नहीं गया। और जब देश आजाद हुआ 1947 के अंदर, 1947 के अंदर जब देश आजाद हुआ तभी ये, तब भी ये आजाद हुई। और जब ये आजाद हुई तब बहुत सारे अवार्ड्स इनको दिए गए थे। और अवार्ड्स में कौन-कौन से जो अवार्ड हैं, ये बातें जो है मैंने ऑलरेडी यहाँ पर चीजें ये जो लिखी हुई हैं वो मैंने बता दी हैं। आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी, टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, इवन फेसबुक का, फेसबुक ग्रुप, फेसबुक पेज, सबके आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। जाकर आप वहां से इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ जो है वो आपको वहां मिल जाएगी। अब रानी, रानी गैडिनलियू के लिए जो अवार्ड्स दिए गए थे ये देख लीजिए, काफी इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये। फ्रीडम फाइटर, अ, ताम्रपत्र, पद्म भूषण 1982, विवेकानंद सेवा सम्मान 1983 और बिरसा मुंडा अवार्ड 1966। और यहाँ पर इनके लिए एक डाक टिकट भी, अ, निकाली गई थी 1996 के अंदर, और इनके लिए एक 5 रुपए का सिक्का भी इनके जो बर्थ एनिवर्सरी जो बनाई गई थी, अ, 100 साल इनके जो पूरे होने के बाद, यानी कि 1915 में, अरे ये क्या हो गया, 1915 में इनका जन्म हुआ और 2015 के अंदर जब इनके 100 साल पूरे हो गए थे इनके जन्म, अ, जन्म दिवस के अवसर पर, यानी एक शताब्दी जब पूरी हो गई थी, तो यहाँ पर इनके लिए एक 5 रुपए का सिक्का यहाँ पर निकाला गया था। और भी बहुत सारे कार्यक्रम किए गए थे। और एक जो शिप है हमारी कोस्ट गार्ड, जिसको बनाया था हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड ने, उस शिप का नाम भी रानी गैडिनलियू रखा गया है। तो बहुत सारी चीजें हैं जो की गई हैं रानी गैडिनलियू के नाम पर। तो ये जो चीज थी आज ये करंट में थी, लगा कि आप लोगों को इनके बारे में पता होना चाहिए। जो हमारे अनसंग वॉरियर हैं उनके जीवन के बारे में लोगों को पता होना चाहिए कि उन्होंने क्या-क्या किया था। 13 साल की उम्र में, बहुत छोटी उम्र होती है जो 13 साल की उम्र में ही ये लोहा ले लिया था अंग्रेजों से, और 16 साल की उम्र में इनको जेल में भेज दिया गया था। और काफी यानी मतलब 1932 से जब ये जेल में थी, अरे क्या हो जाता है इसको, सदमे आ जाते हैं क्या, 1932 से जेल में थी और 1947 में, 1947 में ये रिलीज हुई, आजाद हुई यहाँ पर। तो यहाँ पर देखें तो बहुत ज्यादा टाइम इन्होंने जेल में बिताया। अब तो ये चीजें आप लोगों को पता हो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। अब आपको इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ चाहिए तो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया मिलेगा, आप जाकर ज्वाइन कर लीजिए, अ, टेलीग्राम का, फेसबुक ग्रुप का, फेसबुक पेज का।
तो आपको वहां पर इसके पीडीएफ भी मिल जाएगी। तो वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें वीडियो को भी और चैनल को भी। तो बस आज के लिए इतना ही था, जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। Thank you for watching this video.